हेलो एवरीवन, कैसे हो बच्चों? Veda Academy में आपका फिर से स्वागत है और मैं भूपेश राजवैद लेके आया हूं आपके लिए एक और इंटरेस्टिंग chemistry लेक्चर जिसमें हम लोग पढ़ने वाले हैं आज Molarity के बारे में। ठीक बच्चा, हम लोगों ने अपने प्रीवियस लेक्चर के अंदर जाना था कि लिमिटिंग रिएजेंट बेसिकली क्या होते हैं, लिमिटिंग रिएजेंट के क्वेश्चंस मैंने सॉल्व करे थे, लेकिन आज हम लोग एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिसका नाम है Molarity. बेटा अब जो Molarity है ये इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको क्या ही बताऊं इसके बारे में तो, ठीक है, क्योंकि ये आपका इस चैप्टर के अंदर यूज होने वाला है। ठीक है, इस चैप्टर के अंदर तो यूज होगा ही, केमिकल इक्विलिब्रियम के अंदर यूज होगा, थर्मोडायनेमिक्स के अंदर भी इसका यूज आ जाता है। ठीक है बच्चा, इनफैक्ट जब मैं क्लास ट्वेल्थ के अंदर जाता हूँ सोल्यूशन चैप्टर पढ़ने तो मैं इस Molarity को देख रहा होता हूँ। ठीक है, तो Molarity, Molality ये दो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स हम लोग आज समझेंगे अपने इस लेक्चर के थ्रू। ठीक है बच्चा, क्लियर? आपको पता ही है कि रोज हमारी क्लासेस होती हैं, ठीक है, रोज क्लासेस हो रही हैं हमारी Veda Academy के यूट्यूब चैनल पर, जिस पर हम लोग अभी साथ प्रेजेंट है। तो हमारा ये छोटा सा परिवार, ठीक है, Veda Academy का चाहता है कि आपके जो नंबर है बहुत बढ़िया है पेपर के अंदर, कुछ भी आप पेपर के अंदर छोड़ के ना आए, चाहे आप अपने हाफ ईयरली दे रहे हैं या फाइनल एग्जाम हो रहे हैं या आपके पीरियोडिक असेसमेंट टेस्ट हो रहे हैं। ठीक है बेटा, तो क्लियर? तो ये हमारा मोटिव है, आपको रोज एक चैप्टर रोज एक चैप्टर का एक सीरीज चल रहा है, हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है, जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वो हम लोग यहाँ पर आपको पढ़ा रहे हैं। ठीक बच्चा, क्लियर? अब Veda Academy ऐसा आपको क्या प्रोवाइड कर रहा है कि आप Veda Academy के चैनल पर आए, ठीक है, Veda Academy के वीडियोस को देखें। ठीक है, देखिए एक तो मैं कमाल की चीज आपको बता दूं कि सो जो इंडिया के हमारे टॉप एजुकेटर्स हैं, ठीक है, आपको यहाँ पर डिलीवर करते क्वालिटी कंटेंट, ठीक है, जिससे आपकी जो पढ़ाई है ना वो बेहतर से बेहतरीन हो सकती है। ठीक है, जैसे मैं बताऊं आपको, सलील सर जो हैं हमारे जो फिजिक्स एक्सपर्ट हैं, सलील सर आपकी क्लासेस लेंगे फिजिक्स क्लासेस। ठीक है, मैं भूपेश आपको chemistry पढ़ा ही रहा हूँ। साथ ही जो एटी सर हैं, ठीक है, वो आपकी बायोलॉजी की क्लास ले रहे हैं, एंड सोनू सर जो हमारे मैथमेटिक्स एक्सपर्ट है वो आपकी मैथमेटिक्स की क्लास ले रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पर एस से एम बना देते हैं। ठीक है, क्लियर बेटा? तो Sonu sir, AT sir, Salil sir और मैं भूपेश राजवैद, ठीक है, चाहते हैं कि आपके नंबर बहुत बढ़िया हैं, आप फंसे ही ना कभी। ठीक है, अगर आपने साइंस स्ट्रीम ली है तो साइंस स्ट्रीम को बढ़िया करने की और निखारने की जिम्मेदारी हमारी हो चुकी है। ठीक बेटा, तो Veda Academy आपको देता है यहाँ पर एक्सपीरियंस टीचर्स के थ्रू डिलीवर किया गया क्वालिटी कंटेंट। ठीक है, डेली लाइव क्लासेस होती हैं, ये नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल ग्रुप के थ्रू मिल जाते हैं, जो कि हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक है वेदा इलेवन ही। यहाँ पर आपको daily PDF, quiz, discussion, doubts and polls मिलते हैं, जो आपकी पढ़ाई के अंदर आपको बहुत ज्यादा हेल्प करने वाले हैं।
ठीक बेटा। और बात करें टेस्ट सीरीज की, यहाँ पर आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी, twenty four into seven doubt solving session है, टेलीग्राम सपोर्ट आपको बताया ही, एंड बूस्टर सेशंस हैं। कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरी आपका बीच में से कोई टॉपिक उठाता है कि सर हमें इस टॉपिक को पढ़ना है, तो उसका लाइव सेशन हो जाएगा। समझ रहे हैं आप या नहीं? तो Veda Academy का सिंपल सा मोटिव है, ये इनके इन प्रकार है, एनी हाउ आपके नंबर बहुत बढ़िया आ जाए। ठीक बेटा जी, समझ रहे हैं आप इस बात को या नहीं? ऐप का जो डिस्क्रिप्शन है, ऐप का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ। टेलीग्राम चैनल का ज्वाइन, अ, लिंक कर, ज्वाइन करने का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ। ठीक है, जल्दी से टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कीजिए एंड Veda Academy का ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि Veda Academy पे आपको मिलेगा आपकी पढ़ाई का 360 डिग्री कवरेज। ठीक है, यहाँ हम लोग आपको प्रोवाइड कर रहे हैं कि आपके जो भी डाउट्स, जो भी क्वेरीज हैं, यहाँ पर हम लोग लाइव सेशन ले। लेकिन अगर आपको चाहिए अपने सिलेबस का 360 डिग्री कवरेज तो ऐप को अभी डाउनलोड करें। ठीक है, ऐप पर pre recorded lecture and courses पड़े हुए हैं। ठीक है, वो आपका इंतजार कर रहे हैं आपको बहुत बढ़िया तरीके से chemistry सिखाने के लिए, biology and mathematics and physics सिखाने के लिए। ठीक है बच्चा, ऐप के ऊपर जितना भी कंटेंट है, एनसीईआरटी एक्सरसाइजेस भी वहां पर सॉल्व करवाई गई हैं। ठीक है, आगे आगे हम लोग और प्रोग्राम्स लेकर आएंगे, एग्जाम्पलर के बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक बेटा, क्लियर। तो हमें जो है वहां पर एक कंप्लीट पैकेज मिलेगा कि हमारा जो नंबर है उसको कैसे इंप्रूव किया जाए। आपको गाइडेंस की जरूरत है, वन ऑन वन मेंटोरशिप हम लोग प्रोवाइड करते हैं, जिसमें हम लोग आपको गाइडेंस प्रोवाइड कर रहे हैं कि आप जो है अगर फंस, फंस जाते हैं कि मुझे ये सब्जेक्ट परस्यू करना है और इसमें करियर बनाना है तो मैं कैसे करियर बनाऊं, इन सब बातों से परेशान है, कौन सी बुक लेनी है मुझे इस सब्जेक्ट को परस्यू करने के लिए, इनफैक्ट, अ, इस सब्जेक्ट में अगर मुझे अच्छा करना है तो क्या बेसिक स्ट्रैटेजी फॉलो करनी चाहिए। अगर आप इन सब चीज़ों से परेशान हैं तो बिल्कुल मत घबराइए, Veda Academy आपके साथ खड़ा हुआ है, क्योंकि Veda Academy आपको देता है फुल ऑन कवरेज, चाहे वो आपकी पढ़ाई एकेडमिक से रिलेटेड हो या नॉन एकेडमिक से रिलेटेड हो, आपको कैसे भी हमसे सपोर्ट चाहिए हम लोग आपके साथ। ठीक है बेटा, क्योंकि हमारा मोटिव ही जो है वो है तमसो मा ज्योतिर्गमय, जिसका अर्थ है अंधकार से प्रकाश की ओर। क्योंकि Veda Academy का मानना ऐसा है, सिर्फ शिक्षा ही एक ऐसी चीज है जो किसी भी व्यक्ति को अंधकार से प्रकाश की ओर ले जा सकती है। और इसी मोटिव को ध्यान रखते हुए ऐप के अंदर वो सारे फीचर ऐड किए हुए जो आपकी पढ़ाई को बेहतर से बेहतरीन कर सकते हैं। Twenty four into seven doubt solving session मिल गए, मॉक टेस्ट मिल गए हम लोगों को, लर्निंग रिपोर्ट मिल गई, और क्या चाहिए। ठीक है, क्लियर। चलिए, यूट्यूब के साथ साथ हम लोग आपको इंस्टाग्राम पर भी मिलेंगे। यूट्यूब पे तो अभी हम हैं ही साथ, इंस्टाग्राम पे हमारा जो पेज है उसको फॉलो कीजिए। ठीक है, यहाँ पर बहुत सारा इन्फॉर्मेटिव और क्रिएटिव कंटेंट आपका वेट करा आपको बहुत कुछ सिखाने के लिए।
ठीक बेटा, क्लियर? चलिए तो टॉपिक हम लोग शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है हमारा वो कहता है कि Molarity बेसिकली क्या होती है। ठीक है, हम लोग पढ़ क्या रहे हैं, हम लोग पढ़ रहे हैं expression of concentration of solution. ठीक है, जो हमारे सोल्यूशन होता है, हम लोगों ने पढ़ा था कि बेसिकली सोल्यूशन क्या चीज होती है। सोल्यूशन सॉल्यूट प्लस सॉल्वेंट को जब हम लोग ऐड कर देते हैं, मिलाते हैं आपस में और वो कुछ इंटरेक्शन करते हैं, ठीक है, तो वो हमारा क्या होता है, सोल्यूशन होता है। सोल्यूशन किसका बना रहता है, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, जिसमें सॉल्वेंट की क्वांटिटी ज्यादा होती है और सॉल्यूट की क्वांटिटी कम होती है in terms of moles. Quantity का मतलब ना सीधा वॉल्यूम से है ना मास से है, इसका सीधा सा मतलब है मोल्स। जिसके मोल्स ज्यादा होंगे वो मेरा सॉल्वेंट होगा, ये बात आप ध्यान रखिएगा। जिसके मोल्स ज्यादा होंगे वो मेरा सॉल्वेंट होगा, ठीक है, और जिसके मोल्स कम होंगे वो मेरा सॉल्यूट होगा। क्या आपको ये इतनी बात समझ में आती है? ठीक है, क्लियर? चलिए बेटा, तो एक चीज ध्यान दें हम लोग अगर Molarity के ऊपर, तो Molarity भी एक कॉन्सेंट्रेशन टर्म है। ठीक है, जैसे Molarity होती है, मोलैलिटी होती है, नॉर्मेलिटी होती है, मास परसेंटेज होता है, मोल फ्रैक्शन होता है, these all are concentration term. Concentration को एक्सप्रेस करने का तरीका जो है यहाँ पर Molarity है आज। ठीक है, कभी कई बार मोल फ्रैक्शन हो सकता है, कई बार मास परसेंट हो सकता है, कभी कभार वॉल्यूम परसेंटेज हो सकता है, इनफैक्ट कभी मोलैलिटी हो सकता है, कभी नॉर्मेलिटी हो सकता है। ठीक है, उसी की तरह एक सेम है हमारा Molarity. तो Molarity के थ्रू हम लोग कॉन्सेंट्रेशन टर्म को एक्सप्रेस करते हैं। अब ये कॉन्सेंट्रेशन का मतलब क्या होता है? अरे भैया कॉन्सेंट्रेशन का मतलब हो गया कितना अमाउंट मेरा सॉल्यूट प्रेजेंट है सोल्यूशन के अंदर, इसी को मैं कॉन्सेंट्रेशन कह देता हूँ। कितना सॉल्यूट प्रेजेंट है मेरा सोल्यूशन के अंदर या सॉल्वेंट के अंदर, इसको मैं सिंपल क्या कहता हूँ, कॉन्सेंट्रेशन कहता हूँ। आई बात समझ या नहीं? सिंपल साधारण शब्दों में कितना, जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं अगर बात करूं, यहाँ देखिए मेरे पास इस समय यहाँ पर चाय का एक कप रखा है, ये देखिए इसके अंदर चाय भी है, चाय नहीं है सॉरी कॉफी है, ठीक है, पी भी ली और पता भी नहीं चला, इसके अंदर कॉफी है, ठीक है, इसके अंदर कुछ अमाउंट ऑफ चीनी प्रेजेंट होगी, शुगर प्रेजेंट है या नहीं। अब मैं इसके अंदर कहूं कि आधा कप के अंदर, आधा कप के अंदर एक चम्मच चीनी प्रेजेंट है, तो ये क्या हो गया, ये सोल्यूशन ही तो हो गया, ये कंपैरिजन ही तो हो गया सॉल्यूट सॉल्वेंट की अमाउंट का। भाई जो पानी है इसके अंदर, पानी और दूध हम लोग कहते हैं कि चलो यहाँ पर सॉल्वेंट पानी हो गया, तो कितना अमाउंट ऑफ सोल्यूशन के अंदर मेरा चीनी प्रेजेंट है, तो मैं क्या बोलूंगा एक चम्मच, एक चम्मच कितना हो गया है ना। तो जितना भी अमाउंट होगा हमारा, तो हम लोग सॉल्यूट सॉल्वेंट की क्वांटिटी को जब भी कंपेयर कर रहे हो तो उसको कॉन्सेंट्रेशन हम लोग बोल रहे होते हैं। ठीक बेटा, चलिए क्लियर आई बात समझ या नहीं, जल्दी से बताओ। तो अगर मैं Molarity के बारे में बेटा जी बात करता हूं तो Molarity मेरे दिमाग में आते ही सबसे पहले एक सिंपल सी चीज आ जानी चाहिए कि मोल्स को वॉल्यूम से कंपेयर किया जाएगा। किससे? मोल्स को वॉल्यूम से कंपेयर किया जाएगा। ये सिंपल साधारण सा मतलब है Molarity का। ठीक है, तो it is a number of moles of solute dissolved in one litre of solution. ठीक है, तो इसके फॉर्मूले हमें मोल्स और वॉल्यूम का कंपैरिजन मिलेगा। ठीक है, किसके मोल्स? सॉल्यूट के मोल्स। किसका वॉल्यूम? सॉल्यूशन का वॉल्यूम, ठीक है, क्लियर। तो क्या होता है कि एक लीटर सॉल्यूशन के अंदर, एक लीटर सॉल्यूशन के अंदर कितना अमाउंट मेरा प्रेजेंट है, ठीक है, अमाउंट माने कितने मोल्स प्रेजेंट है मेरे सॉल्यूट के, उसको मैं सिंपल सा क्या बोलूँगा, Molarity. क्लियर बच्चा? चलिए आई होप आपको समझ में आ रहा होगा बच्चा। तो इसको हम लोग कैपिटल एम से डिनोट करते हैं, ठीक है, इसको कैपिटल एम से डिनोट किया जाता है। और इसका फॉर्मूला क्या हो गया बेटा, moles of solute upon volume of solution, volume of solution, ठीक है, ऐसे छोटा करके लिख दिया मैंने। दिस इज कैपिटल एम, इसका फॉर्मूला क्या आ गया, moles of solute upon volume of solution, ठीक है, इन लीटर्स होना चाहिए, अगर लीटर में नहीं है तो ऊपर थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर दीजिए, आप डिवाइड करेंगे तो ऊपर वो चला जाएगा थाउजेंड। अच्छा, इसको फॉर्मूला को और एक्सपेंड करने की कोशिश करूँगा तो ये क्या हो जाएगा मेरा, गिवन मास, ठीक है, of solute upon molar mass of solute, upon molar mass of solute into thousand upon volume of solution. अगर लीटर्स में नहीं गिवन है तो आप ये काम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका बेसिक सा फॉर्मूला है जो कि काफी इंपॉर्टेंट है बेटा। अच्छा, इसकी यूनिट क्या होती है बेटा, इसकी यूनिट की बात करें, ठीक है, इस कॉन्सेंट्रेशन की यूनिट क्या होती है, कॉन्सेंट्रेशन टर्म की, तो उसको हम लोग कैपिटल एम से डिनोट कर रहे हैं, तो इसको मोलर भी बोला जाता है, this is molar, capital M, और इसको मोल पर लीटर भी लिखा जाता है, मोल पर, ठीक है, इसको मोल पर लीटर भी बेटा जी क्या करा जाता है, लिखा जाता है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई? क्लियर बच्चा? पक्का? ठीक है, ठीक है, चलिए, तो ये हो गई इसकी यूनिट के बारे में बात, ये हो गया इसका फॉर्मूला, ठीक है। तो बेसिकली क्या होता है, कितने अमाउंट जो है मेरा, यानी कितने मोल्स सॉल्यूट के प्रेजेंट है मेरे गिवन सोल्यूशन के अंदर, ठीक है। तो ये मेरी क्या होती है बेटा, Molarity, ठीक है। अब एक खास बात इस Molarity में क्या होती है, चाहे हम लोग इसको खास कहें या इसका ड्रॉबैक कहें, कि ये जो क्या होती है टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। जो Molarity होती है बेटा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है बेटा, molarity is temperature dependent, molarity is temperature dependent. अब टेम्परेचर से मतलब क्या है इसका, is temperature dependent, temperature dependent.
बच्चा टेम्परेचर से क्या लेना देना है इसका? टेम्परेचर से लेना देना है इसका, क्योंकि इसके अंदर वॉल्यूम आ रहा है और हमें पता है कि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ता है वॉल्यूम भी बढ़ता है, हाँ या नहीं? कभी हम लोगों ने पढ़ा हुआ था कि volume is directly proportional to the temperature. इसको क्या बोलते हैं हम लोग? Charles law. ये क्या है बेटा जी मेरा? यह है चार्ल्स लॉ। चार्ल्स लॉ कहता है कि जैसे जैसे वॉल्यूम बढ़ता है, ओ सॉरी, जैसे जैसे मेरा टेम्परेचर बढ़ता है मेरा वॉल्यूम भी इंक्रीज करने लग जाता है। एग्जाम्पल से समझाऊं अगर मैं, अगर आपको हॉट एयर बलून देखा ना, नीचे से आप जैसे कंबस्टर ऑन करते हैं तो उसमें से हीट निकलती है, हीट निकलती है तो सराउंडिंग का टेम्परेचर इंक्रीज करता है, जिसकी वजह से गैस और भी ज्यादा एक्सपैंड होती है, टेम्परेचर बढ़ने की वजह से गैस एक्सपैंड होती है और हमारा बलून जो है वो धीरे धीरे क्या होने लग जाता है, फूलने लग जाता है, और जिसकी वजह से जो उसके अंदर पैसेंजर है, जो भी उसके अंदर बैठे हैं, वो क्या करने लगता है, फ्लोट करने लग जाता है, ठीक है, हवा में होते हैं तरीके से, धीरे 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 वो फ्लोट करने लग जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर चार्ल्स लॉ ही हमारा लग रहा होता है। तो Molarity क्या होती है, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है। अगर मेरा टेम्परेचर बढ़ेगा तो मेरी जो मेरा वॉल्यूम भी क्या होगा बेटा, वॉल्यूम बढ़ेगा, और अगर मेरा वॉल्यूम बढ़ेगा तो Molarity घट जाएगी, यानी कॉन्सेंट्रेशन घट जाएगी। टेम्परेचर के बढ़ने की वजह से क्या हो जाएगी, कॉन्सेंट्रेशन घट जाएगी। आई बात समझ या नहीं? सिंपल साधारण सा मतलब, ठीक है। I hope आपको ये क्लियर हुआ होगा। तो Molarity क्या होती है बेटा, टेम्परेचर डिपेंडेंट होती है, इसलिए हम लोग कई बार इसका यूज को लेकर ना लिमिटेड हो जाते हैं कि जब भी मैं कॉन्सेंट्रेशन टर्म कैलकुलेट करना चाहता हूं तो मैं कई बार लिमिटेड हो जाता हूं, ठीक है। अगर मुझे गैस के बारे में बात करनी है, अगर मैं गैस की Molarity की बात कर रहा हूँ, ठीक है, किसी गैस को मैंने लिक्विड के अंदर डिसॉल्व कर दिया है, तो मैं वहाँ पर कॉन्सेंट्रेशन ना लेकर अक्सर क्या करता हूँ, मोल फ्रैक्शन के बारे में बात करता हूँ, ठीक है, क्योंकि गैस आपको पता है भाई टेम्परेचर से कितनी ज़्यादा, मतलब थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ेगा तो गैस के मॉलिक्यूल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ती है और वो क्या हो जाते हैं, सिस्टम का प्रेशर इंक्रीज कर देंगे, ठीक है। प्रेशर डिफरेंस होगा तो जो चीज़ मैं ऑब्जर्व करना चाह रहा हूँ, ठीक है, any change in pressure, temperature and volume can alter the observation, ठीक है, ऑब्जर्वेशन को बदल देगा। तो इसी वजह से मैं वहाँ पर मोल फ्रैक्शन का यूज करता हूँ, ठीक है, क्लियर आई बात से, क्योंकि टेम्परेचर सेंसिटिव होती है गैस जो है, थोड़ा सा टेम्परेचर बढ़ा गैस के मॉलिक्यूल्स पागल हो जाते हैं, काइनेटिक एनर्जी इंक्रीज हो जाती है, ठीक है, जिसकी वजह से मुझे एग्जैक्ट वैल्यू नहीं मिल पाती है। तो Molarity को हम लोग कई जगह प्रेफर नहीं कर पाते हैं, ठीक बच्चा, क्लियर? ठीक है बेटा। चलिए कुछ क्वेश्चंस हम लोग करते हैं, इसके क्वेश्चन बनाने की कोशिश करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, कह रहा है, अच्छा सॉरी, क्वेश्चन बनाने से पहले मैं आपको एक और टॉपिक जो है, एक कॉन्सेप्ट आपको समझा दूं जिसमें बात हो रही है effect of dilution concentration term. मैं भी कई बारी मेरे से भी मिस हो जाता है, है ना। तो मैंने सोचा था कि मेरा सिंपल सा फंडा है कि मतलब बच्चे को कॉन्सेप्ट समझाओ, अब उसके सवाल करवा दो, तो बच्चे को कॉन्सेप्ट एकदम पक्का हो जाएगा, ठीक है। लेकिन इसके अंदर और भी कुछ एडिशनल सब्सिडरी जो कॉन्सेप्ट्स हैं वो इसके अंदर बेटा आते हैं। जैसे हमारा Molarity जो है, अगर मैं डाइल्यूशन कर दूंगा तो Molarity की क्या वैल्यू होगी, कैसे चेंज हो जाएगी, ठीक है। आई बात समझ या नहीं? बिकॉज हम लोगों ने पढ़ा हुआ है न्यूटन्स का थर्ड लॉ की कोई भी एक्शन होता है उसका एक रिएक्शन जरूर होता है, ठीक। तो अगर मैं किसी भी वैल्यू के साथ, मोल्स के साथ, वॉल्यूम के साथ छेड़खानी करता हूँ तो Molarity तो चेंज होगी ही ना। आई बात समझ या नहीं? ऐसे ही जब मैं दो सोल्यूशन को मिक्स कर देता हूँ तो रिजल्टेंट Molarity कितनी होगी, ये हमें जानना है सिंपल सी भाषा में, ठीक है। तो मुझे लग रहा है कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। अगर आपके कोई डाउट्स है तो आप कमेंट कर सकते हैं मेरे को, और टेलीग्राम चैनल पर आप मेरे से जुड़ सकते हैं। वेदा इलेवन ई आप जाएंगे टेलीग्राम चैनल पर, आपको, आप इसे सर्च करेंगे, आपको हमारा चैनल ग्रुप मिल जाएगा, ज्वाइन कीजिए उसको, और कोई भी डाउट कोई भी क्वेरीज है वहाँ पर हम लोगों से बात कीजिए, ठीक है। तो effect of dilution on concentration of solution. Suppose कीजिए यहाँ पर मैं दो कंटेनर ले लेता हूँ, यहाँ देखें तो दो कंटेनर मैंने ले लिए हैं, दिख रहा होगा आपको। इसके अंदर मैं भर देता हूँ पानी, इसके अंदर मैं क्या भर देता हूँ बेटा, पानी भर देता हूँ, ठीक है। अब सपोज कीजिए मैंने इसके अंदर जो है, मैंने इसके अंदर 200 ml वाटर ले लिया है। 200 ml क्या ले लिया मैंने इसके अंदर, वाटर, और साथ ही साथ इसके अंदर मैंने 10 ग्राम ऐड कर दिया है NaCl। साथ ही साथ इसके अंदर मैंने क्या कर दिया, 10 ग्राम NaCl ऐड कर दिया है। अगर मैं एक चीज अब क्या करूं बेटा, सपोज कीजिए जब मैं इस पानी को पीऊंगा तो मुझे कुछ नमकीन लगेगा ये, हाँ भाई नमकीन लगेगा नहीं लगेगा, ठीक है। मैंने क्या करा, मुझे पता नहीं क्या सूझा, मैंने इसके अंदर क्या करा, 100 ml वाटर ऐड कर दिया, 100 ml H2O मैंने क्या कर दिया इसके अंदर ऐड कर दिया। 100 ml H2O ऐड करने पर मैंने एक नई चीज ऑब्जर्व करी कि जब मैं अब इस पानी को पीता हूं तो मुझे पहले वाले से कम नमकीन लग रहा है। ये ये पानी ज्यादा नमकीन होगा, ये पानी ज्यादा नमकीन होगा एज कंपेयर टू जब मैं उसके अंदर 100 ml पानी और ऐड कर दूंगा। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ देखिए तो ये आधा कप कॉफी है, इसके अंदर एक चम्मच चीनी है, और मैंने पिया तो मुझे बड़ी मीठी लगी, चाय बहुत मीठी लगी। मैंने क्या करा, इसके अंदर थोड़ा सा और दूध ऐड कर दिया। तो दूध ऐड करने पर यानी मैंने क्या करा, सॉल्वेंट के अमाउंट को इंक्रीज कर दिया, जिसकी वजह से मैं पीता हूँ तो ये कॉफी मुझे थोड़ी कम मीठी लगती है, ठीक है। आई बात समझ या नहीं? अब जो टेस्ट है वो बैलेंस होता हुआ नजर आता है मुझे, ठीक है, क्लियर। तो सिमिलरली यहाँ पर मैं जब इस पानी को पीऊंगा तो मुझे सॉल्टी लगेगा, लेकिन जब मैं इसके अंदर 100 ml और ऐड कर दूंगा तो पानी अब मुझे कम नमकीन लगेगा, ठीक है। दिस इज कॉल्ड डाइल्यूशन। जब हम लोग सॉल्वेंट के अमाउंट को इंक्रीज करते हैं तो इस चीज को मैं डाइल्यूशन बोलता हूँ, ठीक है। क्या बोलता हूँ इसको बेटा जी मैं? डाइल्यूशन, ठीक है।
फिर से मैंने क्या करा, इसके अंदर जो है पानी भरा और पानी इस बार इसमें थोड़ा ज्यादा होगा पहले वाले से, तो कितना पानी हो गया इसके अंदर, 300 एम एल वाटर हो गया, 300 एम एल वाटर हो गया। लेकिन मुझे एक बात बताइए, क्या यहाँ पर सॉल्ट की अमाउंट चेंज हुई? नहीं चेंज हुई। सॉल्ट की अमाउंट अभी भी 10 ग्राम की 10 ग्राम ही है, जो NaCl है वो अभी भी 10 ग्राम है। तो इसको हम लोग डाइल्यूशन बोलते हैं। जब भी हमारे सॉल्वेंट की अमाउंट इंक्रीज होगी, increase in amount of solvent, increase in amount of solvent in solution referred as dilution, referred as dilution. इसी को हम लोग क्या कहते हैं बेटा जी, डाइल्यूशन। क्लियर है बेटा ये आपको कॉन्सेप्ट मुझे लगता है अच्छे से समझ में आया है। तो यहाँ पर एक फॉर्मूला बनाते हैं। यहाँ एक बात बताइए, इस सोल्यूशन की कुछ Molarity होगी, इसको मैं एम वन मान लेता हूँ, इसके अंदर कुछ अमाउंट ऑफ, अ, जो हमारा NaCl प्रेजेंट है, तो इसका गिवन मास और मोलर मास तो सेम रहने वाला, तो यहाँ पर मैं एन से लिख लेता हूँ। और इसका वॉल्यूम बेटा यहाँ 200 एम एल है, मैं वहाँ 300 एम एल है, तो दोनों वॉल्यूम अलग है, तो इसको मैं M one, uh, is equals to N upon V one लिख लेता हूँ। यहाँ से मोल्स का क्या फॉर्मूला बनेगा, M one is equals to M one into V one. यहाँ पर सेम Molarity चेंज हो जाएगी, कॉन्सेंट्रेशन चेंज हो जाएगी। यहाँ मुझे ज्यादा, अ, नमकीन लग रहा था, यहाँ पानी मुझे थोड़ा कम नमकीन लगेगा, जिसकी वजह से यहाँ पर मोल्स अपॉन क्या हो जाएगा, वी टू हो जाएगा। ठीक है, आई बात समझ। दोनों की अमाउंट सेम रही है, यानी दोनों के अंदर सॉल्यूट की अमाउंट चेंज नहीं हुई है, तो मोल्स दोनों के अंदर सेम रहेंगे। तो यहाँ से मोल्स का क्या फॉर्मूला बन जाएगा, एम टू वी टू। मुझे एक चीज बताइए, अगर ये दोनों अमाउंट, दोनों ही सेम है, नंबर ऑफ मोल्स दोनों ही सेम है, अगर ये दोनों इक्वल हो सकते तो M one V one is equals to M two V two equal क्यों नहीं हो सकता? तो यहाँ से एक एक्सप्रेशन बन के आता है M one V one is equals to M two V two. यहाँ से ये एक्सप्रेशन बन के आता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं बेटा, M one V one is equals to M two V two. तो आपको एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे कि अगर एक सोल्यूशन है जिसका वॉल्यूम है 100 एम एल और उसकी Molarity 0.2 है, मोलर है, क्या हो, कितनी Molarity हो जाएगी अगर मैं सोल्यूशन का वॉल्यूम 100 एम एल और बढ़ा देता हूँ। ठीक है, तो आप M one V one is equals to M two V two वाले फॉर्मूले से एम टू निकालेंगे, कैलकुलेट करेंगे। क्लियर बेटा? तो ये फॉर्मूला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
क्लियर? चलिए इसको नोट कर लीजिए। अच्छा, हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है बेटा वो भी बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि जब मैं दो सॉल्यूशंस को मिक्स कर देता हूँ, यहाँ क्या हुआ, मैंने तो सिर्फ सॉल्वेंट के अमाउंट को बढ़ा दिया है, लेकिन क्या हो अगर मैं दो सॉल्यूशंस को आपस में मिक्स कर दूँ तो अब Molarity, रिजल्टेंट Molarity कितनी होगी, ठीक है। आई बात समझ या नहीं? जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग फिर से दो बीकर लेते हैं, ठीक है, ये दो मैंने बीकर लिए हुए हैं, इसके अंदर कोई सोल्यूशन है, ठीक है, ठीक है, इसके अंदर क्या ऐड किया हुआ है मैंने, HCl है और यहाँ पर वाटर है, ठीक है, HCl और वाटर को आपस में मिलाया हुआ है मैंने, बढ़िया, ठीक है। और एक और बीकर है मेरे पास, ठीक है, इसके अंदर भी क्या है, एक सोल्यूशन है, एक सोल्यूशन है ये रहा, ठीक है, और इसके अंदर क्या हो रहा है मेरा, यहाँ पर भी मैं इसके अंदर एक और सोल्यू-, एक और सब्सटेंस है, ठीक है, जो कि मेरा NaOH है, NaOH को मैंने पानी में डिसॉल्व किया हुआ है। तो भाई इसकी Molarity कुछ और होगी, इसकी Molarity कुछ और होगी, हाँ या नहीं? भाई इस सोल्यूशन की जो Molarity है, इसका, इसकी Molarity और इसका वॉल्यूम दोनों अलग-अलग होंगे, ठीक है, इसकी Molarity और इसका वॉल्यूम दोनों अलग-अलग होंगे। क्या हो इन दोनों को अगर मैं आपस में मिक्स कर दूँ, अगर मैं इन दोनों को आपस में मिक्स कर देता हूँ दोनों सोल्यूशन को, तो अब रिजल्टेंट Molarity कितनी हो, ठीक है, तो रिजल्टेंट Molarity कितनी, देखिए बेटा, अगर मैं इन दोनों को आपस में मिक्स कर देता हूँ तो रिजल्टेंट Molarity कितनी होगी, ये हो जाएगी बेटा मेरी M one V one plus M two V two upon V one plus V. तो इस सोल्यूशन की जो रिजल्टेंट Molarity होगी बेटा, ठीक है, इसको कैपिटल एम से मैं डिनोट कर दे रहा हूँ, और तो ये हो जाएगा मेरा M one V one plus M two V two upon V one plus V, V one plus V. This is the resultant molarity और the resultant concentration of the solution. Clear बेटा, आई बात समझ या नहीं?
रिजल्टेंट Molarity और कॉन्सेंट एंड कॉन्सेंट। क्या आपको इतनी बात समझ में आती है? मुझे लगता है आनी चाहिए, ठीक है। क्लियर बेटा जी? चलिए आगे बढ़े इसके अंदर, बताओ तो जरा क्या इसके अंदर आगे बढ़े हम लोग, ठीक है। इसको नोट कर लीजिए जल्दी से, फिर हम लोग एक और न्यूमेरिकल करते हैं, ठीक है। एक न्यूमेरिकल कर, एक और क्या, एक न्यूमेरिकल करते हैं जिससे आपको कॉन्सेप्ट ज्यादा बेहतर से समझ में आएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मुझे लगता है आप लोगों ने इसको, अ, वैसे ये नोट्स आपको मिलेंगे पीडीएफ की फॉर्म में, फॉर्म में, ठीक है। टेलीग्राम चैनल Veda 11 ई ज्वाइन करना ना भूलें, मैं बार-बार दोहरा रहा हूँ ताकि आप ये मिस ना करें ये नोट, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, what will be the molarity of solution when water is added to 16.4 gram of calcium nitrate. कहते हैं कैल्शियम नाइट्रेट का 16.4 ग्राम मैंने क्या कर दिया है, पानी के अंदर डिसॉल्व कर दिया, एक सोल्यूशन बना दिया है। कह रहा है to make a solution of 100 M L, ठीक है, कितनी Molarity होगी अगर मैं 100 एम एल का सोल्यूशन बनाता हूँ। वॉल्यूम गिवन है, गिवन मास गिवन है, मोलर मास आप निकाल ही सकते हैं जो कि अक्सर गिवन ही होता है आपको, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, Molarity बड़ी आसानी से निकाल सकते हैं। तो मैं क्या लिखूंगा, molarity is equals to number of moles of calcium nitrate, this is calcium nitrate upon volume of solution into 1000, क्योंकि वॉल्यूम जो है एमएल में गिवन है। तो बेटा फॉर्मूला को अगर मैं और एक्सपैंड कर दूं तो, तो ये हो जाएगा given mass of sodium, uh, sorry calcium nitrate, given mass of calcium nitrate upon molar mass of calcium nitrate into 1000 into volume of solution. यहां हम लोग एक वैल्यूज रखेंगे इनकी, तो ये हो जाएगा 16.4 अपॉन मोलर मास कितना है बेटा 164 इंटू वॉल्यूम कितना है बेटा 100 एम एल इंटू 1000। भाई ये से ये गया, ये से ये गया, ठीक है, कितना हो जाएगा यहाँ पर, ये, ये बचेगा यहाँ 0.1, ठीक है, तो कितना हो जाएगा 0.1 इंटू 10, तो ये एक सिंपल हमारा कितना हो जाना है बेटा 1 मोलर हो जाना, कितना हो जाना है 1 मोलर, क्योंकि 0.1 जाएगा बेटा, ठीक है, तो ये हो जाएगा 10 और 10 से 10 जाएगा तो कितना हो जाएगा 1 मोलर, ठीक है। तो कितनी Molarity हो जाएगी बेटा, 1 मोलर Molarity हो जाएगी। This will be 1 molar solution. Clear बच्चा, आई बात समझ या नहीं? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़े हम लोग। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन से पहले मैं आपको टाइम टेबल बता दूं बेटा। मंडे को हमारी जो होती है 8 बजे से मैथमेटिक्स की क्लास होती है और 8:40 तक रहती है, जिसमें सोनू सर आपकी क्लास ले रहे हैं। वहीं फिर 8:50 से आपकी जो क्लास है वो बायोलॉजी की क्लास होगी, जिसको एटी सर ले रहे होंगे, ठीक है। ट्यूसडे को मैं और सलील सर आपको मिलने वाले हैं, 8 बजे सलील सर मिलेंगे और 8:50 पे ठीक 10 मिनट बाद जो है मैं आपको chemistry पढ़ाता हुआ दिखाई दूंगा इस चैनल पर, ठीक बच्चा। वेंसडे को सेम, फिर ये थर्सडे, फ्राइडे एंड सैटरडे। इसका मतलब मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे जो है मैथमेटिक्स एंड बायोलॉजी की क्लास होनी है। वहीं ट्यूसडे को फिजिक्स chemistry की ही class, Monday sorry Tuesday, Thursday and Saturday physics और chemistry की क्लास होगी, ठीक है। सलील सर और मैं आपको ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे मिलेंगे। वहीं एम डब्ल्यू एफ यानी मंडे, वेंसडे एंड फ्राइडे में आपको सोनू सर एंड अपने एटी सर आपको दिखेंगे, ठीक है बेटा, क्लियर। तो यहाँ पर आपकी रोज क्लास हो रही है, आप एक भी दिन जो है अपनी पढ़ाई मिस नहीं करेंगे, ठीक बेटा। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, suppose you have 1 litre of 2 molar solution of NaCl and you want to dilute it to a concentration of 0.2 0.5 molar. आपके पास एक सोल्यूशन है जिसकी Molarity है 2 मोलर और उसका वॉल्यूम है 1 लीटर, ठीक है या नहीं? आई बात समझ या नहीं? 1 लीटर हो गया है, यानी 2 मोल पर लीटर प्रेजेंट है मेरा एक NaCl का solution. Now the thing is कि वो कह रहा है कि मुझे कितना वॉल्यूम नीडेड होगा अगर मैं 0.5 मोलर Molarity चाहता हूं, तो सिंपल मुझे डाइल्यूशन कर देनी है, ठीक है। तो फॉर्मूला मुझे पता है भाई, M one V one is equals to M two V two. इसकी Molarity कितनी है बेटा? 2 मोलर, वॉल्यूम कितना है? 1 लीटर है, ठीक है, इज इक्वल्स टू ये कितना है? 0.5 मोलर, और वॉल्यूम हमें पता नहीं है, वॉल्यूम हमें कैलकुलेट करना ही है। तो भैया वी टू कितना हो गया? 2 into one upon zero point five. अरे बता दो तो 0.5 हो गया नहीं हो गया? तो कितना हो जाएगा ये 2 अपॉन 0.5, तो वी टू कितना हो जाएगा हमारा? हम्म, 2 इंटू ठीक है 0.5 मोलर, हाँ तो ये हो जाएगा हमारा 4 लीटर। तो यानी मुझे 4 लीटर पानी चाहिए होगा अगर मुझे Molarity 0.5 मोलर करनी है। आई बात समझ यानी अगर मुझे Molarity 0.5 करनी है तो मुझे 4 लीटर पानी चाहिए होगा। आई बात समझ या नहीं? ठीक है, क्लियर।
Answer will be 4 litres. ठीक है बेटे, बताइए तो जरा, क्या आपको क्लियर है ये बात? तो अगर मुझे 2 मोलर से 0.5 मोलर तक लेकर जाना है, अ, कॉन्सेंट्रेशन, तो मुझे 4 लीटर पानी चाहिए होगा। ठीक है, क्लियर? आगे बढ़े, चलिए, समझ में आ रहा है ना आपको? बढ़िया। चलिए अगला सवाल करते हैं हम लोग। तो अगला सवाल है, कह रहा है what is the final molarity of this resulting solution when the solution A and solution B are mixed together. ये सोल्यूशन ए है जिसमें 100 एम एल है, दो मोलर 100 एम एल, अ, वॉल्यूम है, 2 मोलर उसकी कॉन्सेंट्रेशन है, Molarity है। सोल्यूशन बी है टू हंड्रेड, 200 एम एल है और 1 मोलर एच सी एल है इसके अंदर, आया ना? ये सारी कहानी यहाँ पर हुई पड़ी है। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पर मुझे फॉर्मूला पता है भाई, रिजल्टेंट Molarity का फॉर्मूला क्या होता है, M one V one plus M two V two upon V one plus V two, V one plus V two. तो बच्चा यहाँ आपको आवाज तो प्रॉपर आ रही है ना यहाँ पर, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा ये सोल्यूशन ए, अगर हमारा ये एम वन वी वन है तो ये हो जाएगा हमारा 100 into two plus two hundred into one molar upon hundred plus two hundred. तो कितना हो जाएगा बेटा ये 200 प्लस 200 अपॉन 300, ठीक है, and this will be 400, ठीक है, और 300। तो कितना हो जाएगा ये मेरा 1 पॉइंट, ठीक है, ये बचेगा 1 पॉइंट लेंगे 0, ठीक है, तो 1.3, ठीक है, 1.33 कुछ मोलर मेरी कॉन्सेंट्रेशन हो जाएगी, ठीक है, नहीं नहीं थ्री वन पॉइंट थ्री वन बचा, हम्म, ठीक है, 1.33, ठीक है। चलिए, तो ये मेरी रिजल्टेंट Molarity हो, क्लियर। चलिए इसको नोट कर लीजिए बेटा। तो सिंपल सा न्यूमेरिकल है, ठीक है, आई बात समझ या नहीं? आई होप आपको ये क्लियर हुआ होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, how many grams of hydrogen chloride are, how many grams of hydrogen chloride are required to prepare 4 litre of 5 molar HCl in water. कह रहा है कितना ग्राम मुझे हाइड्रोजन क्लोराइड का चाहिए, रिक्वायर्ड होगा अगर मुझे 4 लीटर, ठीक है, और 5 मोलर HCl in water मुझे बनाना है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, Molarity का फॉर्मूला क्या होता है, मोल्स ऑफ सॉल्यूट, और यहाँ पर मोल्स किसके हैं, एचसीएल के, और यहाँ पर सॉल्वेंट कौन है, हमारा पानी, तो पानी और एचसीएल का टोटल वॉल्यूम आ रहा है हमारा चार लीटर, ठीक है। तो फॉर्मूला को एक्सपेंड कीजिए जरा, कितना हो जाएगा ये, यानी गिवन मास ऑफ एचसीएल जो कि मुझे निकालना है upon molar mass of HCl, ठीक है, इनटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन। मुझे थाउजेंड से मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है क्योंकि वॉल्यूम ऑलरेडी लीटर्स के अंदर है। तो यहाँ से वेट ऑफ एचसीएल या मास ऑफ एचसीएल का फॉर्मूला क्या बनता है, molarity into molar mass of HCl into volume of solution, ठीक है। तो Molarity कितनी है बेटा, पांच, मोलर मास कितना हो जाएगा, थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है बेटा क्लोरीन का, और ये वन हो जाएगा जीरो, तो ये थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है। और वॉल्यूम कितना है आपका, फोर, ठीक है। तो thirty six point four, thirty six point five into four करूंगा तो जीरो टू सिक्स फोर ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी सिक्स और थ्री फोर, तो ये हो गया हमारा one forty six, and one forty six into मैं फाइव करूंगा तो थर्टी फोर फाइव से ट्वेंटी, ट्वेंटी थ्री हो जाएगा और ये हो जाएगा हमारा सेवन, ठीक है। तो सेवन थर्टी ग्राम जो है मेरा यहाँ पर क्या होगा बेटा, मास हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मूला एकदम सही लगा है, ठीक है, थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव, ठीक है, ओके। सो कितना था, कुछ सेवन हम लोगों ने निकाला था, थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव ट्वेंटी से सेवन थर्टी ग्राम, सेवन थर्टी ग्राम जो हो जाएगा बेटा इसका मास हो जाएगा हमारा एचसीएल का, ठीक है। वेट ऑफ एचसीएल इतना लेना पड़ेगा हमें, अगर इतना सोल्यूशन हमें इतना कॉन्सेंट्रेशन का सोल्यूशन बना रहा है इतने वॉल्यूम पर, ठीक बेटा, क्लियर। चलिए नोट कर लीजिए इसे, आगे बढ़े इसके अंदर। अब एक क्वेश्चन आपको मैं होमवर्क में दे रहा हूं, इसका जो आंसर है, अच्छा होमवर्क भी चलो मैंने सॉल्व करवाई दिया आपको, ठीक है। इसका जो आंसर है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलेगा, ठीक है। तो आंसर कह रहा हूँ, ये जो नोट्स हैं पीडीएफ है आपको टेलीग्राम चैनल पर मिलने वाली है, ठीक है। तो आज कोई आपका होमवर्क नहीं, ठीक है।
होमवर्क मैं अक्सर देता हूँ आपको, हर टॉपिक को समझाने के बाद, उसके क्वेश्चन करवाने के बाद एक क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस में देता हूँ, उसका आंसर मुझे टेलीग्राम पे पर चाहिए होता है। तो आज आप इंजॉय कीजिए, ठीक है, आज कोई होमवर्क नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आपको daily PDF, quiz, discussion, doubts and polls मिलते हैं जो आपकी पढ़ाई के अंदर आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। लेकिन अगर आपको चाहिए अपने सिलेबस का 360 डिग्री कवरेज, तो कहाँ आएंगे आप? बिल्कुल ठीक, Veda Academy के ऐप पर, क्योंकि Veda Academy के अंदर वो सारे फीचर अवेलेबल है जो आपकी पढ़ाई को बेहतर से बेहतरीन कर सकते हैं। बहुत बहुत खूब, अब तो समझने लग गए हैं आप, ठीक बच्चा। और हमारा जो social media channel and pages है उनको फॉलो सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है। यूट्यूब पे तो हम हैं ही, टेलीग्राम पर भी, सॉरी टेलीग्राम पे भी जुड़िए हमारे साथ एंड हमारे साथ इंस्टाग्राम पर जरूर जुड़िए, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा इंफॉर्मेटिव और क्रिएटिव कंटेंट आपका वेट कर रहा है आपको बहुत कुछ सिखाने के लिए। ठीक बेटा, आज के लेक्चर में हम लोग सिर्फ इतना ही पढ़ने वाले हैं। अपने नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे एक और नए टॉपिक के बारे में। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए आपको धन्यवाद, शुक्रिया और अलविदा।